Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं You will struggle by Pablo Neruda. Pablo Neruda जो कि चिलियन पोइट हैं, पॉलिटिशियन है और नोबेल प्राइज़ विनर है इन 1971। इन्होंने लिखा था canto general, जो कि इनकी पोएम्स की कलेक्शन है, 1950 में वो पब्लिश हुई थी, जो कि 3 वॉल्यूम्स पे बेस करती है और उसमें उसके 15 सेक्शंस हैं और 300 पोएम्स हैं उसमें। You will struggle by Pablo Neruda जो कि कैंटो नंबर 13 है, canto general की जो उनकी कलेक्शन थी उसमें। इससे पहले Amor America first canto and the hangman canto number 5 ये डिस्कस हो चुके हैं। और आज इनका जो कैंटो नंबर 13 है Pablo Neruda की कलेक्शन canto general जो कि 1950 में पब्लिश हुई थी, उसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। You will struggle one एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ इनके हवाले से, Pablo Neruda के हवाले से, कि इन्होंने अपनी पोइट्री के थ्रू अमेरिका की इंडिपेंडेंस, वॉर पे क्रिटिसिज्म किया है, कॉलोनियलिज्म पे क्रिटिसिज्म किया है और अपनी पोइट्री के थ्रू कोई ना कोई उन्होंने मैसेज दिया है। और आज वाली जो पोइम है हमारी You will Struggle, इसके अंदर पैशनेटेड रहने का, होप होपफुल रहने का जो मैसेज है वो हमें मिलेगा। और साथ ही साथ इन नेचर को भी डिस्कस किया गया है, पेट्रोटिज्म का, का इसमें हमें थीम मिलेगा और कॉलोनियलिज्म का, वॉर का ऑब्वियसली वो तो मिलता है, उनकी सारी पोइम्स में था। canto general की जितनी भी हैं उनमें ये थीम हमें मिलता है। तो अपनी जो पोइम है उसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल दिस, इसकी लाइन जो है वो देखते हैं। This new year compatriot is yours, it was born of you more than of time. कि अब जो नया साल आया है, कि जब अमेरिकन्स की और स्पेनिशर्स की 1898 के अंदर वॉर होती है और फिर अमेरिका के अंदर जो कॉलोनियलिज्म का जो टाइम पीरियड चलता है, उसके बाद जो अब न्यू न्यू ईयर आया है, ये मेरे हम वतनों, ये एक ऐसा साल है जो कि पिछले एक लंबे अरसे से जो मिजरेबल सोरफुल जो ईयर चल रहा था अब वो ख़त्म हो चुका है और एक न्यू ईयर है, उसने आने में बहुत तुम्हारा वक्त लिया है। मीन्स कि तुमसे भी ज़्यादा इसने इस साल ने आते आते जो है वो वक्त लिया है। फर्दर कहते हैं choose the best of your life and surrender it to combat, कि अपनी ज़िंदगी का बेहतरीन चुनो और अपनी लाइफ को अपने कंट्री अमेरिका के लिए डिवोट कर दो। यहाँ पे पैट्रियोटिज्म का हमें थीम नज़र आता है। नेक्स्ट लाइन में कहते हैं this year that has that has fallen like a corpse in its tomb can not rest with love and with tear. कि ये जो साल है जो कि जिस तरह से कोई लाश जो मकबरे में गिरती है वैसे गिरी है, ये खौफ और मोहब्बत के साथ नहीं रह सकता है।
This expired year is the year of sorrows. अब जो साल गुजर चुका है वो गमों का साल था, बिकॉज उसमें वॉर हुई थी, लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की, ऑपरेशन लोगों ने बर्दाश्त की because of colonialism. That accuse and in the hour of festivity in the night. लेकिन अब जो न्यू ईयर आ रहा है इसमें इसकी न्यू नाइट्स होंगी, न्यू फेस्टिवल्स होंगे, न्यू टाइम होगा। बी पैशनेटेड कि रेडी हो जाओ कि तुम्हें और स्ट्रगल थोड़ी सी करनी है, सिर्फ just small little struggle more. Further कहते हैं when its bitter roots break, जब इसकी जो बिटर रूट्स हैं वो टूटेंगी, and fall another ignored crystal rises to the void, और एक, एक और ख-, जो क्रिस्टल है वो खला की तरफ जाएगा, that your life will gradually fill, और तुम्हारी ज़िंदगी फिर से रंगों में भर जाएगी, कलर्स आ जाएंगे, जो वॉर ने इम्पैक्ट्स किए हैं वो सारा का सारे न्यू चीज़ें आएंगी तुम्हारी लाइफ के अंदर। Give it the dignity required by my country, कि मेरी कंट्री को जो इज्जत, जो डिग्निटी, जो वकार चाहिए वो उसे दो। Yours this narrowness of volcanoes and vines, कि तुम्हारी जो कमियां हैं वेल आतिश फिशाओं की, वाइन्स की, वो सब जो है वो पूरी हो जाएंगी। I am not a citizen of my country, कि मैं ये पीछे, पीछे वाले स्टैंजा में तो उन्होंने बता दिया कि आफ्टर वॉर जो जो तुम्हारे साथ हुआ है अब वो तुम्हारी सारी जो विशेज़ हैं वो पूरी होंगी, जो टाइम पीरियड तुमने मुश्किल गुजारा है अब वो टाइम पीरियड जो है वो ठीक हो जाएगा। लेकिन अब नेक्स्ट में वो क्या कहते हैं, कहते हैं I am not a citizen of my country, कि मैं अब अपने मुल्क का शहरी नहीं हूँ। मीन्स के वो जिस कंट्री में रहते हैं, जिसके लिए उन्होंने अपनी लाइफ को, अपनी लाइफ तक की फ़िक्र नहीं की, बहुत से लोगों ने अपनी जानें दे दी, अब वो उस शहर, मुल्क के शहरी ही नहीं कहलाते। I am told that the indecorous clown who governs, कि अभी जो बेवकूफ़ किस्म के यहाँ पे, अ, हुक्मरान आ गए हैं जो उस टाइम हुकूमत कर रहे थे अमेरिका पर, has scratched my name with thousands of others, कि उन्होंने मेरा नाम ही उस लिस्ट से निकाल दिया है जो कि, अ, हुब्बुल वतनों में शामिल थे जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान की अमेरिका के लिए। From the list that were the law of the republic, यानी कि उस टाइम जो हुकूमती रियासती इदारे थे उनके रूल के मुताबिक उन्होंने जो है वो मेरा नाम ही उस लिस्ट से निकाल दिया है। My name is scratched so that I won't exist, कि मेरा नाम इसलिए निकाला गया है कि मैं अब एग्जिस्ट ही नहीं करता, मैं ज़िंदा ही नहीं हूँ, मैं, अ, अब अपने मुल्क में मैं मुझे नहीं जाना जाता कि मेरा नाम क्या है, मेरी पहचान क्या है, मेरी नेशनैलिटी क्या है। So that the Dungeons grisly vulture can vote and the bestial agents, के जो हुब्बुल वतन थे, अब वोट कौन दे सकता है, यहाँ पे बात की गई है वोट के राइट की, कि वोट वही दे सकता है जो उस कंट्री का होता है। तो मतलब कि ये इसलिए किया गया है कि जो हुब्बुल वतन लोग हैं वो अपने नुमाइंदगी, अपने हुक्मरान को सिलेक्ट ही ना कर सकें, उनको चूज़ ना कर सकें कौन हमारे मुल्क के लिए बेहतर है। और ये इसलिए किया गया ताकि बेवकूफ़, अजारादार और जो हुकूमत के हक़ में जो फ़ायदे वाले लोग हैं वो वोट दे सकें। Who deliver blows and torment in government vaults can vote, यानी कि जो बंद कमरों में तशद्दुद करते हैं हुकूमती रहनुमा, हुकूमती हुक्मरान, सिर्फ वो वोट दे सकते हैं। So that the stewards, foremen and partners of merchants who surrendered the current country will pledge their vote, कि जो मर्चेंट्स हैं, जो तजारत करते हैं और जो लेबर्स हैं वो वोट के लिए वो ना दे सकें और अपने मुल्क के लिए जो है वो समाजत करें। I am forced to wander, मुझे भटकने पर मजबूर किया गया है कि मैं इधर उधर भटकूं, अपने मुल्क से निकाला गया हूँ। I live the anguish of being far from prisoners and flowers, मैं इस गम व गुस्से की शिद्दत में जी रहा हूँ कि मैं अपने कैदियों से, अपने फूलों से, फ्रॉम मैनकाइंड एंड लैंड, मैं अपने लैंड से और अपने इंसानियत सभी लोगों से, ह्यूमन से, अमेरिका से दूर हूँ, बिकॉज उन एग्जाइलेशन की वजह से या फिर जो लिस्ट थी उसमें से नाम निकाल दिया गया है, उनको नेशनैलिटी ही नहीं दी जा रही अब। But you will struggle to change life, लेकिन तुम्हें स्ट्रगल, यहाँ पे इतना ऑप्टिमिस्टिक कहते हैं कि तुम फिर भी जो है वो स्ट्रगल करनी है, इतना कुछ बावजूद हो जाने के कि तुम्हारे साथ इतना कुछ हो चुका है अमेरिका में रहते हुए, वॉर हुई, उसके बाद के जो इम्पैक्ट्स हुए, गवर्नमेंट्स ऐसी आई कि उन्होंने जो एलिट क्लास थी उन्हें रूल किया लोगों के ऊपर, rather than solving their problems, उनके और प्रॉब्लम्स को इंक्रीज किया। You will struggle to scratch the spot of manure from the map, कि तुम्हें जो है वो इस ज़रख़ेज़ मट्टी को दोबारा से निकालना है, इस नक्शे में से तुम्हें स्ट्रगल करनी है। You will doubtlessly struggle so that the shame of these times will end, ताकि जो वो नादिम और शर्मिंदगी वाला वक्त था वो ख़त्म हो सके। And the people prisoners prisons will be open and the wings of betrayed victory on soar. Means कि वो खुशी के लम्हे आए, लोग जो लोगों को आज़ादी मिली और जो नफ़रतों का ये सारा इरा है ये ख़त्म हो जाए। अब Pablo Neruda ने वॉर को एक्सप्लेन किया है और बताया है कि किस तरह से जो वॉर है वो किसी कंट्री को, किसी सोसाइटी को इतना कि असरअंदाज करती है। बहुत से लोगों ने अपनी जानें इसमें दी, लेकिन उनका जो नाम है उस सफ़ा हस्ती से ही मिटा दिया गया है। उनको उनको किया ही नहीं जाता कि इन्होंने अपनी जो लाइफ है वो इस कंट्री के लिए दी है। इसमें हमें पैट्रियटिज़्म का, कॉलोनियलिज्म का, वॉर का, ह्यूमैनिटी का, इन सब चीज़ों का जो है वो थीम नज़र आता है। आई होप कि आपको लेक्चर की अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.